बच्चों, कैसे हो आप सब? सब ठीक? तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। बच्चों को अपने माता पिता की सुननी चाहिए। यह कहानी एक छोटे से गांव की है, जहां एक छोटे से लड़के का नाम राजू था। राजू अपने माता पिता की सुनने की बजाय हमेशा अपनी मनमानी करने में व्यस्त रहता था। उसके माता पिता बहुत ही समझदार और दयालु लोग थे, जो हमेशा उसके भलाई की चिंता करते थे। हालांकि राजू अक्सर उनकी सलाह को नजरअंदाज करके अपनी मनमानी पर अड़ जाता था। एक दिन गांव में एक मेला आया। राजू बहुत उत्सुकता से उस मेले की ओर बढ़ा और बिना किसी सलाह के अपने माता पिता को बताए वह मेले जा रहा है। उनके माता पिता ने उन्हें चेताया क्योंकि मेले में अक्सर खतरे होते हैं, लेकिन राजू ने उनके चिंताओं को नजरअंदाज कर दिया। राजू मेले गया और अपने दोस्तों के साथ मस्ती करने लगा। उन्होंने विभिन्न खेल खेले और विभिन्न गतिविधियों में भाग लिया। कुछ समय बाद एक प्रसिद्ध भविष्यवक्ता ने एक दरबार स्थापित किया। उसने एक सिक्का दिखाया और घोषणा की कि जिसके पास वह सिक्का होगा वह गांव का सबसे धनी और महत्वपूर्ण व्यक्ति बनेगा। राजू के दोस्त उस सिक्के की खोज में लग गए, लेकिन राजू थम गए। उन्होंने अपने माता पिता की सलाह को याद किया कि सिक्का बिना सोचे समझे नहीं लेना चाहिए। उन्होंने धीरे धीरे समझने की कोशिश की कि उनके माता पिता ने क्यों उन्हें सावधान किया था, और तब उन्हें पता चला कि सिक्का नकली था और भविष्यवक्ता ने लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश की थी। राजू ने उस समय समझ जाया कि माता पिता की सलाह की कीमत क्या है और उनके निर्देशन का महत्व क्या है। जल्दी से राजू अपने माता पिता के पास गया और उन्हें अपने अनुभवों का विवरण दिया। उनके माता पिता गर्वित और खुश थे कि राजू ने उनकी सलाह का पालन किया और भविष्यवक्ता की चाल में नहीं आया। उन्होंने उसे गले लगाया और कहा, राजू, हमें गर्व है कि तूने सही निर्णय लिया। हमेशा याद रखना कि माता पिता की सुनना हमें सफलता की ओर ले जा सकता है। तुम्हारी इच्छा शक्ति की बजाय हमारी सलाह का मानकर तुमने अच्छा किया। यह कहानी हमें सिखाती है कि बच्चों को हमेशा अपने माता पिता की सुननी चाहिए, उनकी सलाह का महत्व समझना चाहिए और यह समझना चाहिए कि उनके मार्गदर्शन का पालन करने से हम सफलता प्राप्त कर सकते हैं। बच्चों को यह जागरूकता होनी चाहिए कि माता पिता हमें सिर्फ सही राह पर चलने में ही नहीं, बल्कि जीवन में सफलता पाने में भी मदद कर सकते हैं। चलो यार, मस्ती करके शेयर करो और सब्सक्राइब हो जाओ। ऐसे ही अपडेट्स के चक्कर में पड़ते रहो, धमाल मचाते रहो।